Welcome back दोस्तों, आप सभी को आपके अपने YouTube channel ABC BHANDARA पर स्वागत है। इस वीडियो में speedy रिवाइज your self का
सेट नंबर 160 देखेंगे।
जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं।
प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ओम, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, सभी अम्लों में सामान्य रूप में कौन सा तत्व विद्यमान रहता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा हाइड्रोजन, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, कांस्य का मुख्य संगठक कौन सा है? राइट आंसर इसका हो जाएगा तांबा तथा टीन, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, पाक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जब लोहे के कील को जंग लग जाए तो कील का वजन में क्या परिवर्तन होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा बढ़ता है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, सोडियम तत्व का प्रतीक क्या है? राइट आंसर इसका हो जाएगा एन ए। अगला प्रश्न है, मोनाजाइट बालू में पाया जाता है तो ये थोरियम पाया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, मानव रक्त का पीएच मान कितना है? तो सेवन पॉइंट फोर होगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, लोकटक क्या है? तो ये झील है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी है? रेडॉन होता है, राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मृग मरीचिका बनाने बनने का कारण क्या है? मृग मरीचिका बनने का क्या कारण है? तो यह है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। आकाश का रंग नीला किसके कारण है? सही उत्तर इसका हो जाएगा प्रकीर्णन, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, चेचक के टीके के आविष्कारक है तो ये कौन है? आविष्कार किए थे जे एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। विश्व में सबसे बड़ा स्थलीय स्तनी है तो यह अफ्रीकन हाथी है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे बड़ा अंडा किस जीव का है? सही उत्तर इसका हो जाएगा शुतुरमुर्ग का, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, एकोनाइट औषधि किससे प्राप्त किया जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा मांकसूद, ऑप्शन इसका हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है, घिंगवार औषधि किससे प्राप्त किया जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा एलोय, ऑप्शन बी। कैफीन का मुख्य स्रोत क्या है? सही उत्तर इसका हो जाएगा Camellia sinensis, Camellia sinensis option इसका ये हो जाएगा। एस्प्रिन औषधि किससे प्राप्त किया जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा बर्फ विलो पादप, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अश्वगंधा औषधि का वैज्ञानिक नाम क्या है? राइट आंसर इसका हो जाएगा विदानिया सोमनीफेरा, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे बड़ा बीज कौन सा है? सही उत्तर इसका हो जाएगा कोकोडीमर का, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, औरोमाइसिन औषधि किससे प्राप्त किया जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा स्ट्रेप्टोमाइसिन। अगला प्रश्न है, रेसरपिन किससे प्राप्त किया जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा सर्पगंधा, ऑप्शन इसका हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, स्टार्च के पाचन में कौन मदद करता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा लार, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि है? तो ये है फीमर, जांघ की हड्डी हो जाता है, ऑप्शन ए। वाणिज्यिक प्रयोग वाणिज्यिक प्रयोग के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर था, पहला कंप्यूटर कौन था? तो ये थे यूनिवेक, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा गुरुत्व द्वारा, ऑप्शन सी। विश्व की सबसे छोटी पक्षी कौन सी है? ये है गुंजन, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आयोडोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा प्रतिरोधी के रूप में, ऑप्शन इसका हो जाएगा प्रतिरोधी इसका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रॉकेट ईंधन के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा द्रव नाइट्रोजन, द्रव ऑक्सीजन, ये दोनों हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो जे एल्बर्ट के द्वारा किया गया था टेलीविजन का आविष्कार, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा आयाम पर, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? राइट आंसर इसका हो जाएगा ल्यूवेनहॉक, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ताप का एसआई मात्रक है? सही उत्तर इसका हो जाएगा केल्विन, ऑप्शन बी।
दाब का एसआई मात्रक होता है। सही उत्तर इसका हो जाएगा पास्कल, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, डीएनए अंगुली छाप का प्रयोग किसके पहचान के लिए किया जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा माता एवं पिता, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, लेंस किस कांच से बनता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा फ्लिंट कांच, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सॉलिड वेस्ट को किस नाम से जाना जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा स्लज, ऑप्शन ए।